नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का इस वीडियो में। तो इस प्लेलिस्ट की थर्ड वीडियो है। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे four types of traversal. Traversal बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि कोई भी क्वेश्चन बिना ट्रिवर्सल के सॉल्व नहीं करा जा सकता। तो शुरू करते हैं। Four types of tree traversal. तो बेसिकली जो इंपॉर्टेंट टाइप होते हैं वो चार होते हैं, तो हम इस वीडियो में वही कवर करने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ट्रिवर्सल बेसिकली होता क्या है। तो एक बार विकीपीडिया की डेफिनेशन देख लेते हैं। Tree traversal is a form of a graph traversal which is process of visiting each node exactly once. क्या मतलब है इसका? मतलब आपको ट्री में सारे नोड को विजिट करना है, बट हर नोड को एग्जैक्टली एक बार विजिट करना है। तो बेसिकली हमने सारे नोड को विजिट भी कर लिया, हर नोड को सिर्फ एक बार विजिट करा है, कोई रिपीटेड हमने विजिट नहीं करा है। तो बेसिकली इस प्रोसेस को हम ट्रिवर्सल बोलते हैं। और फर्दर ट्रिवर्सल अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करे गए हैं। तो जो दो इंपॉर्टेंट कैटेगरी हैं वो एक बार देख लेते हैं। तो पहला है डेप्थ फर्स्ट सर्च। ये बेसिकली एक ग्राफ एल्गोरिथम है। तो इसमें होता क्या है, इसमें आप किसी भी अगर नोड में होते हैं तो पहले आप उस ब्रांच के डेप्थ में जाके सारे नोड पहले विजिट करते हैं, फिर आप दूसरी ब्रांच में आते हैं, फिर उसके डेप्थ को पूरा विजिट करते हैं, फिर आप नेक्स्ट ब्रांच में आते हैं। तो हम डेप्थ को पहले कवर करते हैं, तो ये हमारा शॉर्ट में हम इसे डीएफएस बोल सकते हैं। सेकंड कैटेगरी है हमारा ब्रेथ फर्स्ट सर्च, तो शॉर्ट में हम इसे बीएफएस बोलेंगे। तो बीएफएस में क्या होता है, बीएफएस में हम डेप्थ में नहीं जाते, हम जिस लेवल में होते हैं पहले उस लेवल के सारे नोड हम विजिट करते हैं, फिर हम एक नीचे डेप्थ को कवर करते हैं। पहले लेवल के सारे नोड विजिट करेंगे, उसके बाद हम नीचे आएंगे, फिर उस लेवल के सारे नोड विजिट करेंगे। जबकि डीएफएस में पहले एक ब्रांच पकड़ के हम पहले उसके डेप्थ को कवर करते थे, फिर हम दूसरी ब्रांच पे ऊपर वापस आते थे। तो अलग-अलग टाइप से अलग-अलग कैटेगरी हैं ये। फर्दर हम जो चार तरह के ट्रिवर्सल पढ़ेंगे उन्हें इन कैटेगरी में डिवाइड करा गया है। तो डीएफएस में आप pre order, in order, post order पढ़ेंगे। ये डीएफएस टेक्निक फॉलो करते हैं, ये पहले डेप्थ को कवर करते हैं। और बीएफएस में हम लेवल ऑर्डर ट्रिवर्सल पढ़ेंगे। और ट्रिवर्सल बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी क्वेश्चन बिना ट्रिवर्सल के सॉल्व नहीं करा जा सकता। तो सबसे पहले अगर आप Tree Data Structure पढ़ रहे हैं तो आपको ट्रिवर्सल पढ़ना ही पड़ेगा। तो ये सबसे बेसिक है और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
तो अब pre order traversal पे आते हैं और देखते हैं कि pre order traversal होता क्या है। तो ये हमारा डीएफएस का पार्ट है, तो पहले डेप्थ में सब कवर करेंगे, फिर हम सेकंड ब्रांच पे आएंगे। तो pre order में करना क्या है, pre order में एक टेक्निक है। सबसे पहले आप रूट नोड को विजिट करते हैं, फिर उसके लेफ्ट सब ट्री में जाते हैं, फिर उसे पूरा विजिट करते हैं, उसके बाद हम राइट सब ट्री में आते हैं। और ट्रिवर्सल मैं दोबारा रिपीट करना चाहूंगा, ट्रिवर्सल का मतलब होता है सारे नोड को विजिट करना है, बट हर नोड को एग्जैक्टली एक बार विजिट करना है। तो pre order का सिंपल स्टेप्स हैं। पहले किसी भी आप ट्री में हो, ये जो स्टेप्स हैं ये रिकर्सिवली हमें फॉलो करने हैं। कैसे रिकर्सिवली फॉलो करना है मैं आगे बताऊंगा। हर ट्री में पहले रूट नोड विजिट होगी, फिर उसके लेफ्ट सब ट्री में जाना है, फिर उसके राइट सब ट्री को पूरा विजिट करना है। तो शुरू करते हैं, एक बार इसको ड्राई रन करके देखते हैं। सबसे पहले हम रूट नोड वन को विजिट करेंगे। अब pre order में हम जाएंगे, लेफ्ट सब ट्री में पहुंच जाएंगे। लेफ्ट सब ट्री में हम जब जाएंगे तो रिकर्सिवली ये स्टेप रिपीट होंगे। इसका मतलब क्या है, अब आप एक नए ट्री में आपने एंटर करा है, तो अगेन अब पहले आप इसके रूट को प्रिंट करेंगे जो कि टू है। अब आप इस ट्री के लेफ्ट सब ट्री में जाएंगे, अगेन ये रिकर्सिवली स्टेप रिपीट होंगे। अब आप एक नए सब ट्री में एंटर कर चुके हैं, तो पहले इसके रूट को प्रिंट करेंगे, फिर इसके लेफ्ट सब ट्री में जाएंगे जो कि नल है, फिर इसके राइट सब ट्री में जाएंगे जो कि नल है। तो ये सब ट्री कंप्लीट हो चुका है। तो हम वापस आ जाएंगे टू पे। टू को हमने प्रिंट कर लिया था, टू के रूट नोड को, टू के लेफ्ट सब ट्री को भी हम विजिट कर चुके थे। अब टू के राइट सब ट्री में आना है और रिकर्सिवली स्टेप रिपीट होते हैं। इसका मतलब पहले अब ये फाइव वाले सब ट्री के रूट नोड को प्रिंट करेंगे जो कि फाइव है, फिर इसके लेफ्ट में जाएंगे नल है, इसके राइट में जाएंगे नल है, फिर हम वापस पीछे आ जाएंगे। तो आप देखेंगे हर ट्री में एंटर करते हैं तो ये स्टेप रिपीट होते हैं। तो अब वापस आप वन पे आ चुके हो, वन के रूट नोड को प्रिंट हमने कर लिया था, वन के लेफ्ट सब ट्री को हम प्रिंट कर चुके हैं। तो अब वन के राइट सब ट्री में आएंगे, फिर ये स्टेप रिपीट होंगे, क्योंकि ये जो थ्री है अपने आप में ये, ये सब ट्री है। तो पहले थ्री के रूट नोड को प्रिंट करेंगे, थ्री के लेफ्ट में जाएंगे नल है, थ्री के राइट में जाएंगे नल है। तो इस तरीके से आपने देखा कि हमने एक pre order मेंटेन किया, पहले रूट नोड, फिर लेफ्ट सब ट्री, फिर राइट सब ट्री, और हमने पूरे ट्री को विजिट करा, हर नोड को एक एक बार विजिट ही करा है। तो इस तरीके से हमने अपना pre order of this binary tree हमने प्रिंट कर लिया। तो इस तरीके से आप pre order traversal कर सकते हैं।
अभी हम बाद में समझेंगे कि कौन सा ट्रिवर्सल हमारे लिए बेस्ट रहता है और किस क्वेश्चन में कौन सा ट्रिवर्सल यूज करना चाहिए। उससे पहले हमें सारे ट्रिवर्सल समझने पड़ेंगे, पढ़ना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। इन ऑर्डर ट्रिवर्सल क्या स्टेप फॉलो करता है? इन ऑर्डर में हमें क्या करना होता है, हम रूट नोड को पहले प्रिंट नहीं करते, पहले लेफ्ट सब ट्री को पूरा प्रिंट करते हैं, फिर हम रूट नोड में आते हैं, फिर हम उसके राइट सब ट्री को प्रिंट करते हैं। तो एक बार जल्दी से इसका ऑर्डर प्रिंट करके देखते हैं। तो पहले आप वन पे हैं, लेकिन आप वन को प्रिंट नहीं कर सकते, वन के पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करना पड़ेगा। अब आप टू पे आ गए, जो कि वन का लेफ्ट सब ट्री है, लेकिन ये अपने आप में एक ट्री है, तो अगेन पहले इसका लेफ्ट सब ट्री प्रिंट करना पड़ेगा। फोर अपने आप में एक ट्री है, तो पहले फोर का लेफ्ट सब ट्री प्रिंट होगा जो कि नल है। अब हम जाके फोर को प्रिंट कर सकते हैं, जो कि अपने आप में एक रूट नोड है, तो हम फोर को प्रिंट करते हैं। अब फोर जो हमारा सब ट्री था, अब हम उसके राइट सब ट्री में जाएंगे जो कि नल है, तो फोर हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम वापस टू पे आ गए, तो टू के आपने लेफ्ट सब ट्री को कंप्लीट कर लिया। अब आप जाके टू को प्रिंट कर सकते हैं, तो हम टू को प्रिंट करेंगे। अब हम टू के राइट में जाएंगे, फाइव अपने आप में एक सब ट्री है, तो अगेन वही स्टेप रिपीट करो, पहले फाइव का लेफ्ट प्रिंट करो, फिर फाइव को प्रिंट करो, फिर फाइव के राइट को प्रिंट करो जो कि नल है। फिर हम पीछे आ जाएंगे। अब आपने देखा कि टू के हमने लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट किया, टू को भी प्रिंट कर लिया, टू के राइट सब ट्री को भी प्रिंट कर लिया, तो ये कंप्लीट हो चुका है। अब आप पीछे वन पे आएंगे, वन का लेफ्ट सब ट्री कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम वन को प्रिंट करेंगे। अब हम वन के राइट सब ट्री में जाएंगे। अपने आप में थ्री एक ट्री है, तो थ्री के लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करेंगे जो कि नल है, स्किप कर सकते हैं। अब थ्री को प्रिंट करेंगे, अब हम जाके थ्री के राइट सब ट्री में जा सकते हैं जो कि नल है। तो ये हमारा इन ऑर्डर है। इन ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है कुछ क्वेश्चंस में, हम आगे देखेंगे। अब बढ़ते हैं पोस्ट ऑर्डर की तरफ। पोस्ट ऑर्डर में क्या स्टेप्स होते हैं, और हर स्टेप मैंने बताया था रिकर्सिवली फॉलो करा जाता है। कभी भी आप नोड चेंज करेंगे तो ये स्टेप हमारे रिपीट होते हैं, रिकर्सिवली हमें स्टार्ट करना पड़ता है दोबारा। तो एक काम करते हैं, अब वन के पहले लेफ्ट सब ट्री पे प्रिंट करना है, तो वन के पहले हमें लेफ्ट में जाना होगा। उसके बाद अब हम टू पे हैं, तो पहले टू का लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करना होगा। पोस्ट ऑर्डर में क्या होता है, पहले पूरा लेफ्ट सब ट्री प्रिंट होगा, फिर राइट सब ट्री प्रिंट होगा, फिर जाके आप उस नोड को प्रिंट कर सकते हैं।
तो अब लेफ्ट में आते आते आप फोर पे पहुंच गए। फोर अपने आप में एक सब ट्री है, फोर अपना लेफ्ट को प्रिंट करेगा जो कि नल है। अब फोर अपने राइट को प्रिंट करेगा पहले, जो कि नल है। अब फोर एलिजिबल है कि वो अपने आप को प्रिंट कर सकता है, तो फोर को प्रिंट करेंगे। अब हम पीछे जाएंगे, टू के लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट कर चुके हैं, अब टू के पहले राइट को प्रिंट करना होगा। अभी हम टू को प्रिंट नहीं कर सकते, पहले टू के राइट को प्रिंट करना होगा। अब हम नए सब ट्री में हमने एंटर किया, तो अगेन पहले फाइव के लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करेंगे, नल है। फाइव के राइट सब ट्री को प्रिंट करेंगे, नल है। अब जाके फाइव एलिजिबल है, फाइव को प्रिंट कर सकते हैं। पीछे जाते हैं, टू का left sub tree right sub tree हो चुका है, अब टू एलिजिबल है, टू हमारा, टू को प्रिंट करेंगे। अगेन पीछे जाते हैं, वन का लेफ्ट सब ट्री कंप्लीट हो चुका है, अब वन का जो राइट सब ट्री है पहले उसे प्रिंट करना पड़ेगा, फिर हमारा वन प्रिंट हो सकता है। तो हम राइट में जाएंगे, थ्री अपने आप में एक ट्री है तो पहले थ्री का लेफ्ट प्रिंट करो, नल है, थ्री का राइट प्रिंट करो, नल है। अब थ्री एलिजिबल है, थ्री को प्रिंट करो, थ्री कंप्लीट हो चुका। पीछे जाते हैं, वन का लेफ्ट सब ट्री हो चुका, राइट सब ट्री हो चुका, अब वन एलिजिबल है तो हम वन को प्रिंट करेंगे। तो ये हमारा पोस्ट ऑर्डर है। और आप अभी भी कंफ्यूज होंगे कि इतने तरह के ट्रिवर्सल हम क्यों पढ़ रहे हैं, तो एक जल्दी से एग्जांपल देता हूं मैं। एक क्वेश्चन है हाइट ऑफ अ नोड। तो किसी भी नोड की हाइट निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए कि लेफ्ट सब ट्री की हाइट कितनी है, राइट की कितनी है, तब जाके आप उस नोड की हाइट निकाल सकते हो। तो आप लॉजिक समझ रहे हो, पहले लेफ्ट सब ट्री ट्रेवर्स होगा, पूरे उसकी हाइट आएगी, फिर राइट सब ट्री की हाइट पता होनी चाहिए, तब जाके नोड की हाइट आप निकाल सकते हो। तो पहले लेफ्ट राइट, फिर जाके आप नोड की हाइट कैलकुलेट कर सकते हो। तो इस केस में हाइट वाले क्वेश्चन में आप पोस्ट ऑर्डर ट्रिवर्सल यूज करते हो, इसलिए हम अलग अलग तरह के ट्रिवर्सल पढ़ रहे हैं। हमें अपने क्वेश्चन के हिसाब से ट्रिवर्सल को यूज करना है। तो ये जो डीएफएस के तीन टाइप्स थे हमने कवर कर लिया। अब जो फोर्थ टाइप है वो हमारा बीएफएस का है, तो आगे बढ़ते हैं। लेवल ऑर्डर ट्रिवर्सल बहुत ही ईजी है। तो हम कैसे ट्रिवर्स करते हैं, इसमें हमें पता होना चाहिए कि लेवल क्या है। तो एक ट्री में मैं पहले लेवल लिख देता हूँ। एल वन हमारा लेवल वन है, एल टू है, एल थ्री है। तो जब तक हम फर्स्ट लेवल के सारे नोड विजिट नहीं कर लेते, प्रिंट नहीं कर लेते, तब तक हम लेवल टू में नहीं आ सकते। तो पहले हम वन प्रिंट करेंगे, फिर हम लेवल टू पे आएंगे, फिर लेवल टू में टू एंड थ्री प्रिंट करेंगे, फिर हम लेवल थ्री पे आएंगे और लेवल थ्री में फोर एंड फाइव प्रिंट करेंगे।
लेवल में आप रिवर्स ऑर्डर भी फॉलो कर सकते हैं, बट वो हम बाद में देखेंगे। बट लेवल में हमने पहले वन प्रिंट किया, फिर टू एंड थ्री प्रिंट किया, फिर फोर एंड फाइव प्रिंट किया। तो इस तरीके से आपने लेवल ऑर्डर ट्रिवर्सल बहुत ही ईजी होता है और ये बीएफएस कैटेगरी का ट्रिवर्सल है। तो इस तरीके से आप ट्रिवर्स कर सकते हो। हमने करा क्या, सारे नोड विजिट कर लिए और हर नोड एग्जैक्टली एक बार विजिट करा है। अब मैं बताना चाहूंगा जो हमारे डीएफएस कैटेगरी के जो हमारे ट्रिवर्सल थे, pre order, in order, post order, तो आप बहुत ही आसानी से उनका रिकर्सिव कोड लिख सकते हो। तो ऐसा क्यों है? तो बेसिकली होता क्या है, रिकर्जन क्या करता है, कॉल स्टैक यूज करता है। और जो ये pre order, in order and post order है, अगर आप इसका इटरेटिव अप्रोच लिखोगे तो बेसिकली आप एक स्टैक यूज करते हैं ताकि आप डेप्थ में जाते रहें, उसका ट्रैक रख सकें। तो इसलिए इसका रिकर्सिव कोड लिखना बहुत ही ईजी होता है। तो मैं एक बार दिखा देता हूं। अगर आप pre order का रिकर्सिव कोड लिखोगे तो कुछ लाइंस यूज करके, three to four lines use करके आप लिख सकते हो। इसी तरीके से आप अगर इन ऑर्डर का लिखोगे और इसी तरीके से आप अगर पोस्ट ऑर्डर का रिकर्सिव कोड लिखोगे तो बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है लिखना। लेकिन मोस्टली इंटरव्यू में आपसे इसका इटरेटिव कोड पूछा जाता है, तो आने वाली वीडियोस में हम इसका रिकर्सिव कोड डिस्कस नहीं करेंगे, हम करेंगे इटरेटिव कोड के तीनों एल्गोरिथम्स, तीनों ट्रिवर्सल इटरेटिव अप्रोच को यूज करके कैसे लिखा जा सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।